हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो हम बात करने वाले हैं AIIMS BSc NURSING 2023 की कुछ लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो आपके ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी की गई है और काफ़ी स्टूडेंट्स को ईमेल्स भी आया होगा। तो इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं ए टू जेड अपडेट्स की जितने भी डाउट्स हैं, जो हमारे पर्सनल counselling के स्टूडेंट्स हैं उनको भी काफ़ी डाउट्स आ रहे हैं, ठीक है। और जितने भी हमारे चैनल पर सब्सक्राइबर्स जो हमारे चैनल पर जुड़े हुए हैं तो उनके भी काफ़ी डाउट्स आ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए आज उन उन डाउट्स को हम क्लियर करते हैं। यहाँ पे सभी स्टूडेंट्स के जो OBC NCL and EWS की ओ, जो है थे, उन्होंने अपना सर्टिफिकेट अपलोड किया था। फिर आपका री अपलोडिंग का डेट था 20 तारीख तक आपको री अपलोड करना था। इसके बाद में आपका कुछ ऑफिशियल अपडेट आज आया है कि जिन भी स्टूडेंट्स का जो सर्टिफिकेट था वो यदि reject किया गया तो उनको यूआर कैटेगरी से counselling करना होगा। इसका मतलब यह है कि AIIMS BSc NURSING का जल्दी ही counselling प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है। मैंने पहले भी कहा था कि आपका 25 तक जो है counselling प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो इसके रिगार्डिंग एम्स ने काफ़ी अपडेट्स है वो आज दी है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में डिस्कस करेंगे उन सारी डाउट्स को और उन सारी प्रॉब्लम्स को जो हमारे जो पर्सनल counselling के स्टूडेंट्स थे उनको आ रही है, ठीक है। तो चलिए आप भी यदि हमारी पर्सनल counselling में ज्वाइन होना चाहते हैं तो सारी अपडेट्स आपको ऑफिशियली आपके व्हाट्सएप पर दी जाएगी और जितने भी आपके डाउट्स है, प्रॉब्लम्स है, कंफ्यूजन है वो भी आपके सॉल्व किए जाएंगे और अकॉर्डिंग टू आपके रैंक एंड स्कोर के बेसिस पे बेस्ट choice filling दी जाएगी। और ये counselling, PAID COUNSELLING का जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो PAID COUNSELLING लेना चाहते हैं वो आपकी counselling प्रोसेस तक पहले लेंगे, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट जुड़ना चाहते हैं तो अभी तक आपने यदि प्रोसेस नहीं किया है, पेमेंट नहीं किया तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर WhatsApp number पर बात करके या डिस्कस करके सारा प्रोसेस करके ऐड हो सकते हो, जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन आपको एम्स की दी जाएगी। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। यदि आप चैनल पर नए हो तो डियर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अब यहाँ पे कुछ अपडेट्स है वो एम्स की ईमेल आईडी, ईमेल के थ्रू आपके पास भेजा गया है। जिन भी स्टूडेंट्स का जो ईमेल यूज़ किया आपने उस ईमेल को आपको चेक करना है। इस पे आपका जो भी EWS and OBC के स्टूडेंट है जिनका एप्लीकेशन, जिनका OBC and EWS का reject हुआ, ठीक है, तो उनके उन्होंने फिर से अपलोड किया या उन्होंने रिन्यू करके, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट जिन्होंने रिन्यू करके अपलोड किया हो या जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने ओल्ड वाला अपलोड किया हो तो उनको reject कर दिया गया है। अब यहाँ पर दिया गया है कि जिन स्टूडेंट्स ने OBC NCL, ठीक है, ओबीसी सर्टिफिकेट हो या EWS का, तो वो अब मेरिट लिस्ट में जो है यूआर कैटेगरी से उनका counselling प्रोसेस किया जाएगा, ठीक है। तो ये आपको जो है counselling प्रोसेस के लिए यहाँ पे दे दिया गया है कि आपका यूआर कैटेगरी से counselling होगा। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं, चलिए एक बार फिर से आपके डाउट्स क्लियर करेंगे। जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने, ठीक है, जिन्होंने OBC NCL का सर्टिफिकेट, ध्यान से सुनिएगा, NCL OBC NCL का वैलिड डेट में ना हो या कैटेगरी जो आपका वैलिड डेट था उसमें नहीं हो या सेंटर का नहीं हो या वैलिड डेट में नहीं हो तो आपका reject हुआ है। यदि आपने रिन्यू करके फिर से अपलोड किया तो वो भी जो आपका reject कर दिया गया। अब आपका जो counselling प्रोसेस है वो यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि आपका जो counselling प्रोसेस है वो यूआर कैटेगरी से आपका होगा। ओके, तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई है। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने counselling करवाया है, ठीक है, देखो यहाँ पे साफ साफ लिख दिया है जिन्होंने यू आर कैटेगरी में मेंशन किया जाएगा और यू आर कैटेगरी से उनका counselling प्रोसेस किया जाएगा। तो अब यहाँ पे एक चीज़ क्लियर होना चाहिए कि यू आर कैटेगरी से यदि counselling होगा तो आपका जो मिनिमम क्वालिफिकेशन स्कोर होगा वो 50 से अबव होना चाहिए। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिनके यदि 50 से कम आएंगे और उन्होंने जनरल से counselling करवाना होगा तो कहीं ना कहीं उनका जो है counselling प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि आपको यू आर कैटेगरी से यदि मेंशन counselling होगा तो आपको 50 से अबव स्कोर चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अब counselling प्रोसेस जल्दी आपका 25 तक आपके कोई अपडेट्स है वो आपकी ऑफिशियल साइट पर आएंगे। तो जल्दी से जो स्टूडेंट्स हमारी टीम से यदि counselling करवाना चाहते हैं तो वो अभी तक नहीं जुड़े हैं तो वो जुड़ जाइए, क्योंकि उसके जैसे ही counselling स्टार्ट होगा तो हम किसी भी स्टूडेंट्स की counselling, अनदर स्टूडेंट्स की PAID COUNSELLING हम नहीं लेंगे। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट जुड़ना चाहते हैं वो जुड़ सकते हैं, स्क्रीन पे चल रहे नंबर से आप contact कर सकते हैं। और जिनके भी डाउट्स है, प्रॉब्लम है, कन्फ्यूजन है, वो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हो, सारे स्टूडेंट्स के रिप्लाईज दिए जाएंगे। लेकिन आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है फॉर आगे नेक्स्ट अपडेट्स के लिए। ठीक है, तो चलिए आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।